क्या आपने कभी ऐसे Railway Station के बारे में सुना है जहां लोग टिकट तो खरीदते हैं लेकिन सफ़र नहीं करते? आज की इस वीडियो में हम ऐसे ही रोचक Railway Station के बारे में आपको बताने वाले हैं। भारतीय रेलवे का इतिहास और वर्तमान इतना बड़ा है कि आम इंसान इसे पढ़ते समझते थक जाए। आज के समय में दुनिया का चौथा सबसे बड़ा रेल नेटवर्क Indian Railway के पास है। हर रोज़ लाखों लोग इससे यात्रा करते हैं। आपने भी कई बार इससे यात्रा की होगी। क्या कभी आपको ऐसा कोई स्टेशन मिला जहां से आपने टिकट खरीदी और उसके बदले आपने यात्रा ना की हो, या किसी और ने टिकट खरीदी हो लेकिन बदले में यात्रा की ना हो? क्या कभी आपने इसके बारे में सुना है कि कोई Railway Station इस देश में ऐसा भी है जहां लोग टिकट तो खरीदते हैं लेकिन यात्रा नहीं करते हैं? अगर इसके बारे में अब तक नहीं सुना है तो आज की इस वीडियो में हम आपको रोचक स्टोरी बताने जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में एक अनोखा Railway Station है जहां के लोग वहां से टिकट तो खरीदते हैं लेकिन यात्रा नहीं करते। उस स्टेशन का नाम है Dayalpur Railway Station. दरअसल Dayalpur Railway Station उन्नीस सौ चौवन में बनाया गया था, आज़ादी के बाद में। उस समय वह लोगों के लिए एक राहत का काम करता था और लोग उससे आते जाते थे। डेली रोज़मर्रा के काम करने के लिए लोग इधर से उधर जाते थे। समय बदला, डेवलपमेंट आया और उसके बाद रोड नेटवर्क भी अच्छा हुआ। तो तकरीबन 50 साल बाद जब लोगों ने यात्रा करना बंद कर दिया तो रेलवे ने उस स्टेशन पर ताला लगा दिया। हालांकि यह बात वहाँ के लोगों को नागवार गुजरी और जो लोग भी रेलवे से यात्रा करते थे उन्हें बहुत सी दिक्कतों का भी सामना करना पड़ा। तो यह बात है 2006 की, जब रेलवे ने जो है उस स्टेशन पे ताला लगा दिया था और तब से ही वहाँ के जो ग्रामीण थे वो स्टेशन को वापस चलाए जाने की मांग करते रहते थे। समय-समय पर यह मांग उनके द्वारा उठाई गई। बहुत से चुनावों में भी उन्होंने जो अपने जनप्रतिनिधि उनसे यह पूछा, उनसे यह बताया, उनसे यह मांग की, अपनी अपेक्षाएं बताई कि वह इस Railway Station को चालू करवा दें ताकि उनके जो भी ग्रामीण के लोग हैं वो जो है ट्रेन से सफ़र कर सकें। बात यह है कि स्टेशन बंद क्यों हुआ था। तो रेलवे के नियम के मुताबिक अगर किसी स्टेशन पर काफ़ी समय तक लगातार 50 से कम टिकट बिकते हैं तो उस स्टेशन को एक समय के बाद बंद कर दिया जाता है और इसी कारण से 2006 में भी उस स्टेशन को बंद कर दिया गया था। अब ग्रामीणों को डर यह है कि कहीं यह स्टेशन फिर से बंद ना हो जाए, इसलिए ग्रामीण जो वहाँ के रह निवासी हैं वो रोज़ टिकट सिर्फ इसलिए खरीदते हैं और यात्रा नहीं करते कि कहीं यह स्टेशन बंद ना हो जाए। तो ऐसे में ग्रामीण अपने नियरेस्ट Railway Station का एक जनरल का टिकट समय समय पर खरीदते रहते हैं, जिसकी कीमत भी बहुत नहीं होती, लेकिन वो ये इंश्योर करती है कि इस स्टेशन से टिकट बिका है और यहाँ से जो है यात्री चढ़ते हैं। और चूँकि उनको जाना नहीं है इसलिए वो यात्रा तो नहीं करते, लेकिन सिर्फ इस डर से कि कल को ये स्टेशन रेलवे फिर से ना बंद कर दे, टिकट जब तक खरीदते रहते हैं। तो अगर आपके भी आसपास, आपके गांव में, आपके इलाके में कुछ ऐसी रोचक जानकारी हो तो कमेंट सेक्शन में बताइए, ताकि हम उस पर भी कभी एक वीडियो बनाएंगे।